आज मैं लेकर आए हूं बहुत ही स्पेशल लडव की रैसिपी इसलिए क्योंकि ये रैसिपी मेरी माँ बनाती थि धन के दिनों में तो ये रैसिपी मैं अपनी माँ से ही सीकी थी तो आज मैं बनानी वाली हूं सौट के लडव बिल्कुल ट्रडिशनल तरीके से सोट के लड़ू खाने में टेस्टी और हेल्दी होते ही हैं लेकिन ये ठंड के दिनों में सर्दे जुकान से बचाएंगे तो चलिए दोस्तों ये हेल्दी रेसिपी कैसे बनाते हैं देख लेते हैं जैजवार संगवारी हो नमस्कार हेलो फ्रेंड्स मैं लतजंगिल अपनी किचन में आप सबी का स्वागित करती हूँ तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ सूखा हुआ नारियल इसे भेला भी कहा जाता है नारियल का भेला इसे मैं बड़े वाले ग्रेटर में ग्रेट कर रही हूँ मार्केट में डेसिकेटिड कोकोनट मिलता है जिसे नारियल का बुरादा कहा जाता है उसे आप बिल्कुल भी नाडा ले ये जो सूखा हुआ नारियल है इसी से ही स्वादाता है तो हम इसे ग्रेट करके रख लेंगे तो यहाँ पर मैं ड्राइफरुट्स ले ली हूँ यहाँ पर मैं 250 ग्राम काजु ले ली हूँ 250 ग्राम बादाम ले ली हूँ और 250 ग्राम किश्मिश ले ली हूँ यहां पर में 100 g गोंद ले ली हूँ यहां पर 250 g मखाना तो चलिए दूस्तों बनाना शुरू करते हैं गी इस्तमाल करते हूं तो गी को अच्छे से गर्म हो गया है अब यहां पर गोंद को थोड़ा करते हुए इसे फ्राइ कर लेंगे तो इसे high flame में ही fry करना है तो चम्मच लगातार चलाते हुए इसे fry कर लेंगे ये फूल कर डबल हो जाता है तो ये देखिए दोस्तों ये अच्छे से फूल गया है अब इसे हम निकाल लेंगे कभी भी गोन कोई कठा नहीं डालना चाहिए तो ये देखिए दोस्तों बारी बारी करके मैं इसे fry कर रही हूँ और ये लगभात डबल होकर ये फूल चुका है तो सभी गोन को ऐसे ही हम fry कर लेंगे तो सभी गोन को ऐसे ही fry कर लिये हैं अब हम ड्राइफूट्स को fry कर लेंगे तो ये देखे दोस्तों ये अच्छे से फुल चुका है मतलब ये अच्छे से फ्राई हो गया है अब यहाँ पर काजु को फ्राई कर लेंगे और लगातार चम्मक चलाते हुए इसे फ्राई करना है तो यह देखे दोस्तों यह भी फ्राय हो चुका है अब इसे भी हम अलग कर लेंगे हमेशा ध्यान रहे दोस्तों कि इसे लो तु मीडियम फ्लेम में ही इसे फ्राय करना है अब यहाँ पर मखाना को फ्राय कर लेंगे मखाना को भी मैं बारी बारी से ही फ्राइ कर रही हूँ तो ये देखे दोस्तों दो बार करके मैं मखाना को भी अच्छे से फ्राइ कर ली हूँ इसे भी एक थाली में हम अलग कर लेंगे अब इसी कड़ाई में हम 3-4 चममच घी डाल देंगे घी गर्म हो जाये उसके बाद हमें सोट डालना है तो यहाँ पर घी गर्म हो चुका है अब यहाँ पर low flame में सोट को फ्राइ करेंगे लड़ू को अगर लंबे समय तक खाना है तो सोट को फ्राइ करके ही ले तो ये देखिए दोस्तो ये अच्छे से फ्राई हो चुका है घी में आप इस लड़्डू को जच्चा के लिए भी बना सकते हैं अगर आपको जच्चा के लिए बनाना हो तो सतावर और कमरकस जरू डालें तो यह देखे दोस्तों यह सभी चीजें अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं अब हम सोट को ग्राइड कर लेंगे तो इसे मिक्सर जार में अच्छे से ग्राइड कर लेंगे तो यह देखे दोस्तों बिलकुल पाउडर फॉर्म में अच्छे से यह ग्राइड हो गया है तो सभी अब इसे सी अधान करने गों अच्छे से पूर्टन में यहां डर्गाल लेंगे अब ड्रैफ्रूट्स को भी अच्छे से ग्राइड कर लेंगे अब थ्यान हैं तो इसे चिकना नहीं पीसना है इसे दरदरा ही पीसना है तो ये देखे दोस्तों मैं इसे दरदरा ही पीस ली हूँ अब इसे भी एक बरतन में अलग कर लेंगे तो ये देखे दोस्तों ऐसे ही परफेक्ट दरदरा होना चाहिए अब यहाँ पर मैं gas on करके कड़ाई चड़ा दी हूँ उसमें आधा किलो गुड डाल देंगे गुड को अच्छे से melt होने तक इसे पका लेंगे ध्यान रहे दोस्तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है अगर आप melt करने के लिए पानी डालेंगे तो हमारा जो लट्टू है वो खराब हो सकता है इसलिए पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है इसे medium flame पर इसे अच्छे से पकाना है तो यह देखे दोस्तो अच्छे स तो मिल्ट को किस्मिष कोते हैं देन। ले लेéliorा हैं, तो मिल्ट करते हुआ हमेंगे. धी 1-2 बश्निकल श्कुर्ण करेंगे और SQC केमों कर दों वे पकारेंगे, सुक्षी लिसमारील नियुके. क्योंकि ये ड्राइफुर्स वाला बर्थन उन्हें तो मैसे कढाई में seem mix कर रही हूं है तो यह देखे कञ Правट करना ढूंँ च्रोप और अशीव हो गया है अधर स्टेट में इसे ऐसे ही खाया जाता है पंजीरी के रूप में तो ये दिखे दोस्तों टेस्टी और हेल्दी सोंट के लड़ू बनकर बिल्कुल तयार है धन के दिनों में सर्दी और जुकाम से बचाने के लिए ये लड़ू बिल्कुल बनकर तयार है दोस्तों मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्रीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो फ्रेंड्स मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए जय जोहर, जय भारत, जय शतिजगर